हेलो फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि क्रूड ऑयल और usoil में क्या लेवल्स रहेंगे, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इंपैक्ट डालेंगे इनके ऊपर। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 21 जून 2024 को यानी कि फ्राइडे को क्या रह सकता है क्रूड ऑयल और usoil में। उससे पहले पिछली वीडियो की हम बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने पिछली वीडियो में आपको यहाँ पर कहा था कि स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है ऊपर यहाँ पे और डाटा भी आना है और डाटा का यहाँ पर हमें पॉजिटिव ऊपर की तरफ को मूव देखने को मिल सकता है अगर अच्छा डाटा आता है तो। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इतना स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है कि डाटा का भी कुछ खास इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है यहाँ पे। डॉलर इंडेक्स का भी डाटा आया और साथ ही यहाँ पर क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री का भी डाटा आया। हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर हमने आपको अपडेशन दिया था उसका। तो अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो वहाँ पर हमने आपको अपडेशन दिया था कि जो है डाटा अच्छा आया है, क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री का डाटा जो है पॉजिटिव आया है, पॉजिटिव साइड को जा सकता है, सपोर्टिव है। लेकिन साथ ही हमने आपको ये भी बताया कि स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है यहाँ पर ऊपर और स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस की वजह से आप देख सकते हैं कि डाटा आने के बावजूद भी ये इसे तोड़ नहीं पाया। डॉलर इंडेक्स भी यहाँ पर जो है डॉलर इंडेक्स का भी डाटा है उसकी वजह से भी यहाँ पर ये इसे तोड़ ही नहीं पाया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है। साथ ही usoil में भी यहाँ पर हमें स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस ही देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी इसने जो दिए हुए लेवल्स थे हमारे उसमें ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग तो इसने दी, लेकिन उसके नेक्स्ट कैंडल यहाँ पर रेड कैंडल आई है और ये इसको तोड़ नहीं पाया है। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है और अब नेक्स्ट डे के लिए भी डाटा आ रहा है और कोई चीज़ अगर इसे तोड़ सकती है वो है स्ट्रॉन्ग डाटा। टेक्निकली अभी इसके पास इतनी एनर्जी नहीं है कि ये टेक्निकली तोड़ सके, क्योंकि टेक्निकली बहुत स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है यहाँ पे और बहुत सारे सेलर्स यहाँ पर खड़े हैं और जैसे ही इसको टच कर रहा है आप देख सकते हैं जैसे बिल्कुल ऐसे गिर रहा है और स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम के साथ गिर रहा है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे सेलर्स हैं और अगर इसे तोड़ सकता है कोई तो स्ट्रॉन्ग डाटा है। स्ट्रॉन्ग डाटा आज आना था, आया भी, अच्छा डाटा आया, लेकिन उसके बावजूद भी इसे नहीं तोड़ पाया। अभी नेक्स्ट डे जो है मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई के डाटा आने हैं, काफ़ी सारे मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई के डाटा आने हैं और यूनाइटेड स्टेट्स का भी मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आना है और वो यहाँ पर इम्पैक्ट इसके ऊपर डाल सकता है। यहाँ पर आई बटन में आपको वीडियोस मिल जाएंगी, आपने अब अगर आप वीडियो नहीं देखी है, डेली हम आपके लिए वो वीडियो लेकर के आते हैं, डाटा का के बारे में हम आपको बताते हैं और टाइमिंग बताते हैं और उसका क्या इम्पैक्ट रहेगा वो भी बताते हैं। तो आपने वो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को यहाँ पे ज़रूर देखिए। शाम को इसको, इसके ऊपर इम्पैक्ट पड़ सकता है, तो उसकी वजह से यहाँ पर हमें ये तो नहीं कह सकते हैं कि ये इसे तोड़ सकता है, लेकिन फिर भी चांसेस हो सकते हैं। तो यहाँ पर उस डाटा की वजह से यहाँ पे चांसेस हो सकते हैं। इसके अलावा जो यहाँ पर फोर्सेस लग रही हैं वो तो कुछ थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ ही लग रही हैं, क्योंकि सप्लाई यहाँ पर सप्लाई जो है वो बाधित हो रही है और डिमांड जो है वो थोड़ी बढ़ भी रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो यहाँ पर फोर्स जो लग रही है वो ऊपर की ओर को लग रही है। लेकिन यहाँ पर हमें वो फोर्स यूएस ऑयल में थोड़ी बहुत दिख भी रही है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं कि ये न्यू लेवल्स बनाए जा रहा है। यहाँ पर भी लेवल बनाया है इसने, उसके बाद लेवल यहाँ पर भी बनाया इसने नया, उसके बाद नेक्स्ट डे यहाँ पर भी लेवल बनाया और आज इसने नया लेवल यहाँ तक बना दिया है हाइट का। तो usoil में हमें साफ दिख रहे हैं कि लेवल्स बन रहे हैं ऊपर की तरफ को, लेकिन क्रूड ऑयल में हमें लेवल्स यहाँ पर नहीं दिख रहे। पहले दिन यहाँ पर ये था, उसके बाद यहाँ पर नीचे आया और उसके बाद यहाँ पर नए, अब आज फिर से उसी लेवल पर वापस आ गया है। तो थोड़ी बहुत फोर्सेज ऊपर की ओर को जो लग रही हैं वो usoil में हमें विजिबल हैं, लेकिन आ, उसमें हमें रिस्क काफ़ी है अगर हम यहाँ पे ऊपर की तरफ को ट्रेड लेते हैं, एंट्री अगर लेते हैं तो। तो यहाँ पर जो है इस समय हमें देखना चाहिए कि किस तरफ को मूव एक आधा बन सकता है और अगर बनता है तो फिर हमें उस तरफ को ट्रेड छोटा मोटा मिल सकता है, बहुत ज़्यादा चांसेस लग नहीं रहे हैं। तो अब हम यहाँ पे लेवल्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले क्रूड ऑयल के लेवल्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 6825 के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट TARGET यहाँ पर 6861 का रह सकता है। और उसके बाद भी अगर यहाँ पे वन आवर वाली ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग 6861 के ऊपर क्लोजिंग देता है ये, तो फिर हमारा जो नेक्स्ट TARGET है यहाँ पे 6922 का यहाँ पे रह सकता है। लेकिन डाउन साइड के लिए यहाँ पर 6774 के यहाँ पर जो है टूटने का आप वेट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर आप थोड़ा सा अगर रिस्क ना लेना चाहें तो यहाँ पे 6763 को टूटने दीजिए, यानी कि वन आवर वाली रेड कैंडल की क्लोजिंग इसके नीचे आने दीजिए 6762 के नीचे, तो फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट TARGET यहाँ पे 6722 रह सकता है। और अगर यहाँ पर ये इस लेवल को भी तोड़ देता है 6700 के नीचे अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो फिर डाउन साइड को ये अच्छा खासा मूव इसमें हमें 6662 तक देखने को मिल सकता है और उसके बाद भी डाउन साइड को मूव हो सकता है। तो ये है क्रूड ऑयल के बारे में लेवल्स, और डिपेंड करेगा कि डाटा कैसा आता है। अगर डाटा अच्छा खासा नहीं आया तो अगेन यहाँ पर हमें इसी लेवल के आसपास ही मंडराता हुआ दिख सकता है। अब हम बात कर लेते हैं usoil की। तो usoil में ट्रेडिंग करने के लिए आपके पास एक्सनेस का फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट होना चाहिए। अगर आपने अभी भी अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट एक्सनेस पर ओपन नहीं करा है तो दोस्तों जल्दी से अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर लीजिए। और ओपन कैसे करना है उसके लिए मैंने आपके लिए यहाँ पर आई बटन में वीडियोस दे रखी है, कैसे अकाउंट ओपन करना है, कैसे मनी ऐड करनी है और कैसे विड्रॉ भी करना है। और विड्रॉ दोस्तों इतना ज़बरदस्त है, विद इन वन और टू आवर्स के अंदर अंदर आपके अकाउंट में सीधा पैसा आता है इंडियन करेंसी में। तो इतना बढ़िया प्लेटफॉर्म है, कस्टमर केयर का सपोर्ट है, जो है 24/7 आपको live customer care support chat के थ्रू मिलेगा। और साथ ही सैटरडे को भी और संडे को भी आप क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग कर सकते हैं। साथ ही usoil में सिर्फ चार डॉलर से आप ट्रेडिंग कर सकते हैं।
क्रूड ऑयल में जब आप mcx के थ्रू ट्रेडिंग करते हैं, लाखों हज़ारों में मार्जिन रखना पड़ता है। यहाँ पर usoil में ऐसा कुछ भी नहीं है, सिर्फ चार डॉलर से आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। छोटे और नए ट्रेडर्स जो है उनके लिए तो बहुत ही बढ़िया है और बाकी जो दूसरे ट्रेडर्स हैं उनके लिए भी बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है। और दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला प्लेटफॉर्म है एक्सनेस का प्लेटफॉर्म, इसलिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि दूसरे प्लेटफॉर्म्स में ना जाएँ, वो कहीं बैन भी हो चुके हैं। मैं आपको सीधा रेकमेंड करता हूँ, मैं खुद सालों से इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसलिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप एक्सनेस का यूज़ कीजिए। अगर आप गूगल पे भी सर्च करेंगे तो दुनिया का नंबर वन प्लेटफॉर्म है एक्सनेस का प्लेटफॉर्म, और दुनिया में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम जो है इसी प्लेटफॉर्म पे होती हैं और कंटिन्यूसली ग्रो कर रहा है। तो बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है। और इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें सबसे ऊपर एक्सनेस का लिंक मिलेगा वीडियो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस पर क्लिक करेंगे तो आप सीधा एक्सनेस के वेब पेज पर पहुंच जाएंगे, वहां से आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और एक्सनेस के लिंक के नीचे टेलीग्राम का लिंक है, उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और साथ ही हमारी वीडियोस को भी देख लीजिए। अब हम यहाँ पे usoil की बात कर लेते हैं। तो usoil में यहाँ पर जो है, यहाँ पर इसने नया लेवल यहाँ तक बनाया तो हुआ है, फिलहाल ये इसके ऊपर भी जा रहा है, लेकिन रेसिस्टेंस बहुत स्ट्रॉन्ग है और स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है, इसलिए अभी हम यहाँ पर जो है नया लेवल यहाँ तक हम इसे कर देते हैं थोड़ा सा ऊपर की तरफ को। और अगर ये इसके ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग देता है तो फिर हमारा नेक्स्ट TARGET यहाँ पर ये रह सकता है, जो कि आज का हाई है, प्रीवियस डे का हाई यहाँ तक रह सकता है। यह है 81.49, कुछ बहुत बड़ा नहीं है क्योंकि पहले मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। कोई फॉल्स यहाँ पर लेवल्स यूँ ही बता दें और फिर वो अचीव ना हो तो वो भी अच्छा नहीं है। तो यहाँ पर जो है 81.66 तक जाने दीजिए। अगर इसके ऊपर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग ये देता है तो फिर उसके बाद ये टूट जाएगा और 82.02 तक जा सकता है, और उसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो फिर ऊपर जाएगा। लेकिन फिलहाल यहाँ तक जो है चांसेस रिस्क बहुत है, 81.66 तक बहुत रिस्क है। और डाउन साइड के लिए यहाँ पर जो है आप यहाँ पर ले सकते हैं ये लेवल, और इस लेवल के नीचे अगर 80.80 के, के नीचे अगर वन आवर वाली रेड कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET है वो 80.41 रहेगा। और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET 80.04 हमारा यहाँ पर रह सकता है। तो दोस्तों ये हैं लेवल जो कि हमने usoil और क्रूड ऑयल में आपको बताए हैं, और I hope आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों ये वीडियोज़ आपको सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई जा रही हैं, हम सेबी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं हैं, तो ट्रेड लेने से पहले अपने आप फाइनेंशियल एडवाइजर से आप ज़रूर सलाह लीजिए। Have a nice day, good bye.